हेलो दोस्तों, नमस्ते। Rajasthan Sub-Inspector भर्ती परीक्षा के लिए फिर से एक नया टेस्ट आपके लिए लेकर आया हूँ हिंदी का। तो स्टार्ट करते हैं टेस्ट को। उससे पहले दोस्तों, अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है इनमें से? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, तत्कालिक, हस्ताक्षेप, अत्याधिक, व्यावसायिक। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, व्यावसायिक। बाकी तीनों यहाँ पर अशुद्ध है। तत्कालिक का होता है तात्कालिक, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बात की जाए तो हस्ताक्षेप होता है इसका सही, ठीक है ना, शुद्ध रूप। इसके अलावा अत्याधिक का सही होता है दोस्तों, आप सभी को पता है अत्यधिक क्या होता है, अत्यधिक, यानी जो ये मात्रा लग रखी है ये यहाँ पर ज़्यादा लग रखी है इसमें, ठीक है। तो इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित शब्दों में से विसर्ग संधि का उदाहरण है। विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है इनमें से? चार ऑप्शन है, दुशासन, उद्घाटन, उच्चारण, सम्मान। सही उत्तर क्या होगा? तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा दुशासन, ठीक है। हाँ, तो इसका जो सही संधि विच्छेद होता है दोस्तों, दूधन, दूधन शासन, ठीक है। तो ये इसका सही संधि विच्छेद होगा, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूँ। अगर आप भी राजस्थान Sub-Inspector भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो और आपका जीके और जीएस कमज़ोर है दोस्तों, तो बिल्कुल आपके लिए यहाँ पर पिछले पंद्रह वर्षों से ज़्यादा जो भी भर्तियाँ हुई है दोस्तों, कर्मचारी चयन बोर्ड और आरपीएससी के द्वारा, उनके जो भी प्रश्न पत्र है उन सब का समावेश करके एक ई बुक आपके लिए बनाई गई है। तो उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आपका पूरा complete Rajasthan GK, India GK complete, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, political science, current affairs, economics, सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो इसका शुल्क रखा है मात्र एक सौ उनचास रुपये। जो भी स्टूडेंट लेना चाहता है यहाँ पर इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकता है, आपको ई बुक प्राप्त हो जाएगी दोस्तों। और उसमें दोस्तों आपका लगभग बहुत ज़्यादा जो पेपर टू है उसका सिलेबस कवर हो जाएगा और अच्छा आपको फ़ायदा होने वाला है। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द आज्ञा का पर्यायवाची नहीं है? आज्ञा का पर्यायवाची नहीं है। आदेश, निर्देश, आकांक्षा या फरमान। सही उत्तर होगा दोस्तों बिल्कुल आकांक्षा। आकांक्षा आज्ञा का पर्यायवाची नहीं है। तो आकांक्षा किसका पर्यायवाची होता है दोस्तों? इच्छा का होता है, ठीक है। इच्छा, लिप्सा, चाह, तृष्णा, आकांक्षा। बाकी सब आज्ञा यानी आदेश, निर्देश, फरमान। अगला प्रश्न देखिएगा, अपनी शक्ति का, अपनी शक्ति या योग्यता का उचित ज्ञान क्या कहलाता है? गौरव, घमंड, अहंकार, दर्प।
तो क्या कहलाता है विद्यार्थियों? बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गौरव, गौरव कहलाता है। बाकी घमंड, अहंकार, दर्प, ये किसके दोस्तों? हाँ, पर्यायवाची शब्द होते हैं बिल्कुल। तो ये जो घमंड के होते हैं दोस्तों, घमंड कह दो या अहंकार, दर्प कह दो, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। जन शब्द में सत उपसर्ग लगाने पर शब्द कौन सा बनेगा? जन शब्द में सत उपसर्ग लगाने पर कौन सा शब्द बन जाएगा? सतजन, सज्जन, सदजन या सतजन? तो बी सही हो जाएगा दोस्तों, सज्जन होगा यहाँ पर, ठीक है ना। सज्जन में सत उपसर्ग लग जाने के बाद जन के योग से ये सज्जन बन जाता है, ठीक है ना, इन दोनों के मिलान होने से और सत उपसर्ग इसमें लग जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, कौन से शब्द में प्रत्यय तथा उपसर्ग का एक साथ प्रयोग हुआ है? प्रत्यय और उपसर्ग दोनों का प्रयोग हुआ है एक ही साथ। खटिया, इकहरा, घड़ी साज, परतंत्रा, परतंत्रता। बताइए सही आंसर। हाँ विद्यार्थियों, डी हो जाएगा परतंत्रता, ठीक है ना। अब आपको पता है दोस्तों, पर धन तंत्र धन ता के योग से ये बना है, ठीक है ना। किस किस के योग से बना है? पर हो जाएगा, इसके बाद में दोस्तों तंत्र हो जाएगा और इसके बाद में ये हो जाएगा ता। तो इन तीनों को जोड़ने पर यह शब्द बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा। निम्न शब्दों में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करो। अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? अत्यधिक, साप्ताहिक, हस्तक्षेप, श्रीमती। हाँ वेरी गुड दोस्तों, तो बिल्कुल मैंने अभी पहले आपको बताया था कि जो है इसमें ये तो शुद्ध है बिल्कुल, क्योंकि अत्यधिक है, उसमें अत्याधिक लग रखा था जो पहला पिछला प्रश्न था। ये भी यहाँ पर सही हो जाएगा, हस्तक्षेप भी, श्रीमती भी सही हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ये अशुद्ध है, ये जो है साप्ताहिक नहीं होगा, साप्ताहिक होगा, ठीक है। क्या होगा? साप्ताहिक, साप्ताहिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित वाक्यों में से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? व्याकरण की दृष्टि से आपको बताना है। मुझे बहुत दुख हुआ, दादी जी की बीमारी चिंतनीय है, आकाश में दीर्घकाय बादल दिखाई दिया, उसको घमंडी कहकर पुकारना ज्यादती है।
तो मुझे बहुत दुख हुआ, ये सही हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल शुद्ध वाक्य है। जबकि बी के अंदर दोस्तों, बी का जो शुद्ध होगा वो होगा दादी जी की बीमारी चिंताजनक है, दादी जी की बीमारी चिंताजनक होगा, यहाँ पर चिंतनीय की जगह चिंताजनक होगा। और सी में दोस्तों, आकाश में एक विशालकाय बादल दिखाई दिया, दीर्घकाय की जगह क्या होगा, विशालकाय, ठीक है। और उसको घमंडी कहकर पुकारना ज़्यादती होगा, इसका होगा उसको घमंडी कहना ज़्यादती होगा, कहकर पुकारना नहीं कहना, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर लोप हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये शुद्ध हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन सा शब्द अ उस पर अ उपसर्ग से बना है? अ उपसर्ग से, अभिष्ट, अभिनव, अभीत या अभिनय। तो जी विद्यार्थियों बिल्कुल यहाँ पर अभीत हो जाएगा, अभीत। अभिधन भीत के संयोग से बना है, इसमें अ उपसर्ग का प्रयोग हुआ दोस्तों, ठीक है ना, अभिधन भीत, तो अ उपसर्ग का इसमें क्या हो गया, प्रयोग हो गया। नेक्स्ट देखो, वह कौन सा समास है जिसमें दोनों ही पद प्रधान न होकर अन्य पद प्रधान होते हैं? क्या बात है, बहुत ही गजब का प्रश्न है बिल्कुल। तो विद्यार्थियों सही उत्तर हो जाएगा इसका बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी, बहुव्रीहि समास। इसमें दोस्तों दोनों ही पद प्रधान न होकर अन्य पद प्रधान होता है, जिसके पद मिलकर विशेषण बनाते हैं, किसी तीसरी भिन्न संज्ञा का बोध कराते हैं। जैसे दोस्तों देख सकते हो आप, नीलकंठ, नीलकंठ। अब नीलकंठ है अर्थात भगवान शंकर, इस पद में नील व कंठ दोनों में से कोई पद प्रधान नहीं है, अपितु भगवान शंकर जिनका ये विशेषण बनाता है कि नीला है जिसका कंठ, वो भगवान क्या हो जाएंगे, शंकर। तो इसको समासों का राजा भी कहते हैं दोस्तों, ये भी ध्यान रख लेना, क्या कहते हैं, समासों का राजा। अगला प्रश्न देखो, बच्चा शब्द में पन प्रत्यय लगा, लगाने पर शुद्ध रूप क्या बनेगा? तो बहुत ही आसान सा है, ज़्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है, बचपन हो जाएगा सीधा ही, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस शब्द का संधि विच्छेद गलत है? यहाँ पर ध्यान से पढ़ना इसको। भास्कर, धनुर्वेद, उल्लास या प्रतिछाया। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर जो है उल्लास का जो है संधि विच्छेद बिल्कुल गलत है यहाँ पर। अब कैसे है, सही संधि विच्छेद देख लेते हैं। तो उद्धन लास होगा यहाँ पर, क्या होगा, उद्धन लास, ये होगा इसका सही संधि विच्छेद, ठीक है ना। अब प्रश्न आता है कि कौन सी संधि है इसमें, तो व्यंजन संधि का इसमें प्रयोग हुआ है, ठीक है, व्यंजन संधि, ठीक है ना, ध्यान रख लेना भाई। चलिए बाकी तो यहाँ पर सारे आपके सही हो जाएंगे। भास्कर सूर्य का पर्यायवाची होता है, ठीक है ना। धनु धनवेद धनुर्वेद, प्रति धन छाया, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस विकल्प में सही पारिभाषिक शब्द है? कैश बुक नकदी पत्र, कैश बैलेंस रोकड़ बही, कैश सर्टिफिकेट रोकड़ शेष या कैश चेस्ट तिजोरी। तो सही हो जाएगा दोस्तों केवल इसमें जो है डी, कैश चेस्ट तिजोरी, ये सही शब्द हो जाएगा, बाकी सारे गलत हैं। कैश बुक जो होते हैं दोस्तों रोकड़ बही, ठीक है। चलिए तो बाकी का भी देख लीजिए दोस्तों। जो कैश बुक होती है इसके लिए नकदी पत्र नहीं होता है, इसके लिए होता है दोस्तों रोकड़ बही, ठीक है, कैश बुक रोकड़ बही। कैश बैलेंस के लिए दोस्तों क्या होता है? रोकड़ शेष होता है यहाँ पर, ठीक है ना, रोकड़ बही नहीं होता है, रोकड़ शेष। और कैश सर्टिफिकेट के लिए दोस्तों क्या होता है? नकदी पत्र। तो यहाँ पर एक दूसरे को इसमें यहाँ पर ऑप्शन में चेंज कर दिया है, कैश चेस्ट तिजोरी से हो जाएगा। बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ ते होई, बताओ भाई लोकोक्ति, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये तो। तो बिल्कुल बुरे कामों का अच्छा फल नहीं मिलता है, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है। निम्न में से पूर्ण विराम चिन्ह कौन सा हो जाएगा? पूर्ण विराम, तो बिल्कुल जो पूर्ण विराम चिन्ह है दोस्तों आपका वो कौन सा हो जाएगा? वेरी गुड दोस्तों, बी हो जाएगा, ये पूर्ण विराम चिन्ह आता है। और आपका दोस्तों जो बाकी है इसमें ये देख लीजिएगा, हम्म ए के अंदर क्या दिया गया है? प्रश्नवाचक चिन्ह है ये, ठीक है। सी के अंदर क्या मिलेगा आपको? विस्मय सूचक चिन्ह, जैसे करते हैं ना आहा ओहो हाय, ठीक है ऐसे। और डी जो डी है दोस्तों इसमें आपको अर्ध विराम मिलेगा ये, ठीक है ना, ये पिछली बार ऐसा ही में आए हुए प्रश्न है सभी। चलो अगला देखो, श्री कृष्ण ने धर्म की रक्षा के लिए अत्याचारी कंस को मारा, इस वाक्य में निम्न में से किस कारक का प्रयोग नहीं हुआ है? मारा, बताओ जल्दी से, किस कारक का प्रयोग नहीं हुआ है? तो अपादान का प्रयोग नहीं हुआ है, बाकी सबका हुआ है, कर्ता कारक, संबंधन कारक, संप्रदान कारक। तो संज्ञा का सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने का भाव प्रकट होता है उसे अपादान कारक कहते हैं, ठीक है ना। से, पेड़ से पत्ता गिरा, पेड़ से फल गिरा, ठीक है ना, तो ये इसमें से का प्रयोग होता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूं। अगर आप राजस्थान S.I की तैयारी कर रहे हो तो Unacademy पर एक क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है जो कि दोस्तों 50 दिनों का है। तो ये 9 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, तो इसमें आप इनरोल हो सकते हो। इसके लिए आप subscription ले सकते हो Unacademy का, उसमें आप मेरे कोड का यूज़ कर सकते हो Study With Mk 70 का, ताकि दोस्तों आपको क्या होगा, यहाँ पर 10% discount आपको मिल जाएगा आपकी फीस के अंदर।
तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अभी जाकर आप अपनी तैयारी को जारी रखें और अपने Sub-Inspector के सपने को पूरा करें। साथ में आपको वहाँ पर पीडीएफ नोट्स, weekly quiz, doubt clearing session, सारी सुविधाएं भी आपको वहाँ पर मिलेगी। फ्री क्लासें भी चलती हैं वहाँ पर। तो कोड का यूज़ करना बिल्कुल भी ना भूलें, Study With Mk 70। निम्न में से कौन सा शब्द एक वचन व बहुवचन अर्थात दोनों वचनों में समान नहीं रहता है? तो कौन सा नहीं रहता है दोस्तों? ये हो जाएगा आपका पुस्तक, ठीक है। कवि, गुरु और चाकू, ये सही है, पुस्तक नहीं रहता है, ठीक है ना। पुस्तक जो शब्द होता है दोस्तों वो बहुवचन इसका पूछे तो पुस्तक क्या होगा, ठीक है ना, पुस्तक का। हाँ, बाकी यहाँ पर दोस्तों कवि, गुरु और चाकू, ठीक है ना, एक वचन व बहुवचन दोनों में रहते हैं ये, ठीक है। कवि एक भी होता है, गुरु बहुत सारे होते हैं, ठीक है ना, इस प्रकार से। अगला देखो, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? विद्वान शब्द का, तो विद्वान का बहुत ही अच्छा आया दोस्तों, विदुषी हो जाएगा डायरेक्ट ही विद्वान का तो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस वाक्य में संदिग्ध वर्तमान काल का प्रयोग नहीं हुआ है? किसका? संदिग्ध वर्तमान काल। दिनेश व्यायाम कर रहा है, वह आता होगा, माताजी सोती होगी, सुमन पढ़ती होगी। बताओ। तो बिल्कुल दोस्तों दिनेश व्यायाम कर रहा है, कर रहा है, इसमें कोई संदिग्ध नहीं है। इसमें देख सकते हो वह आता होगा, लग रहा है आता होगा, माताजी सोती होगी, सुमन पढ़ती होगी, ये कर रहा है वर्तमान में क्रिया, ठीक है। तो दिए गए वाक्य में संदिग्ध वर्तमान काल न होकर अपूर्ण वर्तमान काल हो रहा है इसमें। भाई पूर्ण भी नहीं हो रहा कार्य, अपूर्ण हो रहा है, यानी व्यायाम कर रहा है, पता नहीं कितनी देर तक करेगा, ठीक है। हाँ, क्योंकि क्रिया जो अभी है वर्तमान काल में ही चल रही है आपकी, इसीलिए। चलो अगला देखो, निम्न में से किस वाक्य में संभावनार्थी वर्ती है? संभावनावर्ती बताओ जल्दी से। तो जी विद्यार्थियों बिल्कुल ए हो जाएगा, शायद मोहन आज आए, ठीक है, संभावना है मोहन की, शायद मुकेश आज आएगा, शायद तुम कल जयपुर जा सकते हो, तो ये संभावना हो रही है। क्या तुम मेरा काम कर दोगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे, हम पढ़ने बैठे हैं, इसमें कोई संभावना नहीं हो रही है। अब कब बैठे हैं क्या है कोई पता नहीं है, लेकिन शायद मोहन आज आए, ये अपने को संभावना लग रही है, शायद आज बरसात आए, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न। तो आशा करता हूँ क्लास आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। और पुनः आपको कहना चाहता हूँ, जो मैंने व्हाट्सअप नंबर आपको दिए हैं उन पे अगर आपका जीके और जीएस कमज़ोर है तो निश्चित रूप से आप उस पीडीएफ को प्राप्त कर लीजिएगा, ठीक है, और व्हाट्सअप कर दीजिएगा। Thank you. और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए इसकी पीडीएफ के लिए। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही आपके लिए नए नए प्रश्न लेकर आता रहूँगा ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। जय हिंद।